क्या है, ठीक है। सबसे पहले हम लोग आज डिस्कस करेंगे, जैसा कि आपको लिखा हुआ विजिबल होगा कि ये जो है डीआई की क्लास है, इट मीन्स कि data interpretation की क्लास है, राइट। आज हम लोग पढ़ेंगे data interpretation. अब आप पूछोगे कि मैम data interpretation होता क्या है। देखो, इतने दिनों से जब मैं आपको अरिथमेटिक करवा रही थी तो उस पर बेस्ड डीआई के, मतलब उस पर बेस्ड जब मैंने आपको क्या बोला था कि सबसे पहले धीरे धीरे करके अरिथमेटिक के चैप्टर्स क्लियर करेंगे। अरिथमेटिक बोल, बोलना मतलब it means profit and loss, time and distance, percentage, ratio and proportion, average, ये सारे जो चैप्टर्स थे उनको मिला के आज हम लोग आपको मैं, मैं एग्जैक्टली सीखेंगे कि data interpretation कैसे सॉल्व करते हैं। देखो, सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि uh, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि मैम CLAT का एग्जाम का जो क्वेश्चन पैटर्न है वो किस पे बेस्ड है, राइट right? वो पूरे तरीके से data interpretation पे बेस्ड है बच्चों। मतलब उस एग्ज़ाम में जो पेपर आता है आपको पता होना चाहिए एग्ज़ाम में पेपर जो आएगा वो एक पैराग्राफ बेस्ड होगा और उस पे बेस्ड जब आपसे कोई आप पे आपको आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे तो आपको उसको पहले डिकोड करना पड़ता है, ठीक है। डिकोड का मतलब क्या होता है बच्चों, जैसे देखो डीआई होते बहुत तरीके के हैं, मतलब कि अगर आप लेवल वन लेवल टू करके बात करो, एग्जैक्टली डीआई होता क्या है पहले ये डिस्कस करते हैं। मतलब uh, कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई रहती है आपको, या तो tabular form में इंफॉर्मेशन दी रहेगी, मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से होता है। जैसे सपोज that कि इस तरीके से आपका डायग्राम बना हुआ है, राइट, और ये ऐसे करके कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है बार ग्राफ के जरिए। इसे क्या बोलते हैं बच्चों, बार ग्राफ के जरिए। आप जब इसे इस पे बेस्ड जब क्वेश्चंस दिए जाते हैं और जब आप इसको सॉल्व करते हो, उसी को बोलते हैं डेटा को इंटरप्रेट करना। Got it. अब देखो, data interpretation तो बहुत तरीके के होते हैं, राइट। Data interpretation कभी आपने देखा होगा ये इस तरीके के भी होते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, इसे कहते हैं बार ग्राफ। गॉट it. इसे क्या कहते हैं बच्चों, बार ग्राफ। कभी कभार आपने डीआई देखी होगी तो ऐसे करके कुछ होगा और ऐसे करके कुछ वो लाइन बना देते हैं, ड्रॉ कर देते हैं, तो उसे क्या बोलते हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ दी हुई रहती है, कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ दी रहती है, कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ दी रहती है, तो उसे बोलते हैं बच्चों लाइन ग्राफ। क्या बोलते हैं, लाइन ग्राफ। यहाँ पे आपको सिंपली उस ग्राफ को एनालाइज करना है, समझना है कि वो जो डेटा लाइन के रूप में, लाइन ग्राफ के रूप में दिया हुआ है, बार ग्राफ के रूप में दिया हुआ है, वो क्या शो कर रहा है। उसके बाद उस पर बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं उसे हम लोग इंटरप्रेट करते हैं और उसके बाद फिर क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, राइट। तो ये हो गया आपका बार ग्राफ, ये हो गया आपका लाइन ग्राफ। अब आपने देखा होगा बच्चों कुछ कभी डीआई जो होती है वो एग्जैक्टली पाई चार्ट के फॉर्म में दी हुई रहती है। ऐसा एक सर्कल बना होता है, यहाँ पे इन्होंने लिखा होता है कि सपोज that this represents, मतलब ट्वेंटी परसेंट इसमें सपोज that कि मैं अगर बोलूँ कि ये स्कूल का पाई चार्ट है, तो इस इसमें आ, कुछ ऐसे लड़के हैं जो ट्वेंटी परसेंट ऐसे बच्चे हैं जो फाइव फिफ्थ क्लास से बिलोंग करते हैं, थर्टी परसेंट कुछ ऐसे बच्चे हैं जो सिक्स क्लास के हैं, राइट। कुछ इस तरह की इंफॉर्मेशन दी रहती है जो आपको एग्जैक्टली इंटरप्रेट करना पड़ता है और उसके बाद जो उस पर बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं वो सॉल्व करना पड़ता है। तो मैंने आपको तीन तरह की डीआई बताई, मैंने आपको बार ग्राफ बताया, मैंने आपको लाइन ग्राफ बताया, मैंने आपको पाई चार्ट बताई। हाँ, एक जो होता है बच्चों वो टेबुलर फॉर्म में होता है। अब देखो टेबुलर फॉर्म आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि टेबुलर फॉर्म होता क्या है। टेबुलर फॉर्म मतलब जो इन्फॉर्मेशन है बच्चों वो टेबल के फॉर्म में दी रहती है। सपोज दैट कि आ, ये ऐसा एक बॉक्स बना दिया हमने, एक ऐसा बॉक्स बना दिया और यहाँ पे दो उसे डिवाइड कर दिया। टेबुलर फॉर्म में इंफॉर्मेशन दी रहेगी कि गर्ल्स यहाँ पे है और यहाँ पे बॉयज़ हैं, उनकी रेशियो रेशियो गिवन हो जाती है कभी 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 कुछ भी इंफॉर्मेशन दी रहती है। मतलब कि आपको आ, कोई भी पैराग्राफ को डिकोड नहीं करना है, उसे टेबल के फॉर्म में मतलब बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये आपका बना बनाया रहता है, राइट। तो ये थोड़ा easy, these are the information, मतलब दीज आर द ग्राफ और data interpretation जो थोड़ा आसान होता है। देखो प्रॉब्लम कहाँ पे आती है बच्चों को, ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि प्रॉब्लम बच्चों को शुरुआत यहीं से होती है। जैसे कि एक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट, हाँ कभी कभार आपने स्पाइडर वेब मतलब स्पाइडर का जो आपने जाल देखा है ना, उस पर भी बेस्ड डीआई पूछी जाती है, मतलब लाइक स्टार स्टार डीआई भी बोलते हैं उसे, कुछ इस तरीके के फॉर्म में होती है डीआई, ठीक है। तो आप देख सकते हो कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन होती है, वो स्पाइडर वेब भी होता है। अब कुछ मिक्स डीआई भी पूछी जाती है बच्चों। मिक्स डीआई कहने का मतलब क्या है कि कुछ इन्फॉर्मेशन टेबुलर में होते हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन लाइन ग्राफ में होते हैं, उसे भी आपको डिकोड करना पड़ता है। तो ये लेवल थोड़ा सा इंक्रीज करने का तरीका है जब डीआई मिक्स की जाती है, मतलब कि आप खुद सोच सकते हो कि दो दो इन्फॉर्मेशन है आपके पास, राइट, आपको दोनों को डिकोड करना है, ठीक है। मैं आपको दिखाऊंगी सारे टाइप के क्वेश्चंस, राइट। इसके अलावा आपको ये भी पता होना चाहिए कि अब डीआई का जो लेवल बढ़ाते हैं वो कहाँ से बढ़ाते हैं। एक इंपॉर्टेंट है, एक वेन डायग्राम करके डीआई पूछी जाती है, और द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो आपके स्पेशली CLAT में पूछा जाता है उसे क्या बोलते हैं बच्चों, उसे बोलते हैं केसलेट, केसलेट डीआई, राइट। मतलब केस पे बेस्ड डीआई होता है। वेन डायग्राम क्या होता है कि पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आपको बोला जाता है कि सपोज दैट तीन टाइप के लोग हैं, सपोज दैट कुछ लोग फुटबॉल पसंद करते हैं, this is represented, this figure is represented for football, right, and कुछ लोग वॉलीबॉल uh, पसंद करते हैं, ठीक है। अब मुझे बताओ कि क्या ये कुछ लोग जो होंगे ये दोनों पसंद कर रहे होंगे, क्योंकि मैंने इंटरसेक्ट करवाया है दोनों को। तो इस तरह के वेन डायग्राम होते हैं, लेकिन ये आपको समझना पड़ता है, डेटा दिया हुआ होता है, आपको उसे डिकोड करना पड़ता है, मतलब यहाँ से लेवल आपकी बढ़ रही होती है।
केसलेट में मतलब कि ऑब्वियसली मेंशन होते हैं सारे इंफॉर्मेशन, आपको उस इंफॉर्मेशन को देखना है, ध्यान देखना है, ध्यान देना है और उसका टेब, टेबल बनाना है। और कभी कभार टेबल बनाने की ज़रूरत नहीं होती है, वो टेबल बना के भी दे देते हैं। इस बार आपने लास्ट ईयर जब CLAT के क्वेश्चंस देखे होंगे तो एवरेज के जो क्वेश्चंस थे वो टेबल उसके अप्रॉक्स बने ही हुए थे, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना था और बाकी के टेबल आपको बनाना होता है, राइट। तो आपको कभी कभार थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत हो जाती है। तो ये सब लेवल इंक्रीज करने का तरीका है बच्चों डीआई की, ठीक है। तो आज हम लोग लेवल वन से स्टार्ट करेंगे। लेवल वन मतलब कि सबसे पहले आज हम लोग डिस्कस करेंगे tabular form वाली डीआई पे। किस पे बच्चों? Tabular form वाली डीआई पे, tabular data interpretation पे। अब देखो, मैं आपको एक और बात कहना चाहती हूँ कि अब इसमें भी बहुत तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। कुछ क्वेश्चंस तो आपको सॉल्व करने की ज़रूरत होती है, ठीक है, कुछ क्वेश्चन आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं होती है। कुछ क्वेश्चन एनालाइज करके भी इंफॉर्मेशन आप आंसर कर सकते हो। सपोज दैट सारे डेटा दिए हुए हैं, आपको बस देखना होता है, राइट। आप बस ऑब्जर्व करो कि कौन सा, सपोज दैट मैंने मार्क्स दे दिए हैं, ठीक है, पाँच पाँच बच्चों के मार्क्स है। सपोज दैट मैंने लिख दिया it's Ram, it's Shyam, it's Mohan, Ravi and कुछ और कुछ भी नाम दे दो आप। और इनके मार्क्स दिए हुए हैं forty five, fifty five, seventy five, eighty, right. इन्होंने पूछा कि the one who got highest marks, तो मुझे बताओ कि क्या इसे सॉल्व करने की ज़रूरत है? नहीं ना, ऑब्वियसली नहीं। तो कुछ इंफॉर्मेशन दिए हुए हैं, आप बस ऑब्जर्व करो कि हाईएस्ट कौन सा है and that one is the correct answer. तो पहले मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगी कि डीआई कैसे सॉल्व करते हैं और उसके बाद फिर हम लोग चलेंगे एग्जैक्टली कि कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है बच्चों, राइट। मतलब आ, कुछ अब मैं आपको ऑब्जर्व करवाऊंगी, ऑब्जर्व करके भी क्वेश्चंस कर सकते हैं, कुछ मैं आपको सॉल्व करवाऊंगी और कुछ मैं आपको <laughs> माइंड में भी सॉल्व करवाऊंगी, ठीक है। तो आपको दिमाग में ये आना चाहिए कि जब आपने इन्फॉर्मेशन पढ़ी तो हमें किस तरीके का चार्ट बनाना है। जैसे सपोज दैट के क्वेश्चन दिया हुआ है कि चार कंपनियां हैं, चार कंपनी में चार डिपार्टमेंट है, राइट। जैसे लाइक मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन, मैन्युफैक्चरिंग, सेल्स और मतलब इस तरीके के चार डिपार्टमेंट है और उसके तो उसका इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। इट मीन्स कि आपको जो टेबल बनाना है आपको पहले यहाँ पे कंपनी के नाम लिखने हैं, ठीक है। अब कंपनी कुछ भी नाम हो गए, ए बी सी और डी और उसके बाद सभी के वेंचर्स है मतलब इन द सेंस की मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट है सेल्स डिपार्टमेंट है, इस तरीके के डिपार्टमेंट यहाँ बटे हुए हैं राइट तो इस तरीके का आपको टेबल क्रिएट करना है। तो ये आपके माइंड में आपको आ जाना चाहिए कि एग्जैक्टली कि क्या करना है हमें, किस तरीके से सॉल्व करना है, क्या टेबल बनाना है, क्योंकि अगर ये आपके माइंड में नहीं स्ट्राइक करेगा तो पहले तो आप टाइम ही ले लोगे, सोच ही नहीं पाओगे कि किस तरीके से इसके टेबल को क्रिएट करना है। गॉट इट तो ये इस पे पहले हम लोग कमांड करेंगे, देखेंगे कि किस तरीके से टेबल क्रिएट होता है, Tabular data interpretation, किस तरीके से हम लोग इंफॉर्मेशन को ऑब्जर्व कर सकते हैं। अभी मैं आपको बना बनाया टेबुलर दूँगी, इंफॉर्मेशन ऑब्जर्व करेंगे और कौन से क्वेश्चन को हमें सॉल्व करने की ज़रूरत है। क्लियर है बच्चों? ओके, सो स्टार्ट करते हैं tabular DI, right? Tabular DI start करते हैं। Just wait and anyone, okay, तो ध्यान देना बच्चों। हम्म, देखो अब एग्जैक्टली यहाँ पे कुछ data interpretation किसको बोलते हैं वो इन्फॉर्मेशन दी हुई है, तो ऑब्वियसली मैंने आपको बता रखी है। अब देखो स्ट्रक्चर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे दे रखे हैं। देखो मैंने आपको बताया था ना कि this one is the line graph, right, this one is the bar graph, this one is the tabular form, this one is the pie chart. तो यहाँ पे ऑलरेडी आपके पास मेंशन है table, bar chart, X Y chart, pie chart और केसेस, जो कि मैंने आपको बताया कि आपको रिप्रेजेंट करना होता है खुद से डेटा। इट मीन्स कि केसलेट दिया है। ओके, सो अभी इस कोर्स में हम लोग पहले टेबल्स के डिटेल्स को देखेंगे। गॉट इट? अब देखो फर्स्ट क्वेश्चन है, कब, पहले तो आप कोशिश करो कि क्वेश्चंस पढ़ पढ़ना चाहिए, किस तरीके से क्वेश्चंस पढ़ें, ठीक है। So tables are basically a chart of fact and figures, ठीक है, मतलब एग्जैक्टली चार्ट दिया हुआ है, उसमें कुछ इंफॉर्मेशन दी हुई है, फिगर्स दिए हुए हैं नंबर्स के, हॉरिजॉन्टल रो में और वर्टिकल कॉलम्स में भी। They are one of the most versatile method of systematic representation of quantitative data obviously, ठीक है। सो देखो अब ध्यान से देखना ये क्या दिया हुआ है, what flavour of ice cream would you pick. अब यहाँ पे देखो आ, पता आ, पता चल रहा है चार कैटेगरी है, इट मीन्स की चिल्ड्रन की कैटेगरी है, टीन्स की कैटेगरी है, एडल्ट्स की कैटेगरी है और टोटल इन्फॉर्मेशन की टोटल चॉकलेट कितने लोग पसंद करते हैं, टोटल वैनिला, टोटल कोई भी चीज नहीं, ना चॉकलेट ना वैनिला। तो ये इन्फॉर्मेशन मैंने दे रखी है आपको। चाल फोर्टी चिल्ड्रन है जो चॉकलेट पसंद करते हैं, ट्वेंटी टू चिल्ड्रन है जो वैनिला पसंद करते हैं, जो कुछ भी नहीं पसंद करते वो फिफ्टीन है। तो क्या यहाँ से हमें पता चल गया कि टोटल बच्चे कितने हैं?
मतलब सॉरी हाँ टोटल बच्चे कितने हैं, it's 62 plus 15 that is 77, right. यहाँ से आपको टोटल टीन्स भी पता चल जाएगा, एडल्ट्स भी पता चल जाएगा। इस पे बेस्ड जब भी क्वेश्चंस आएंगे तो आपको सॉल्व करने में थोड़ी आसानी रहेगी। अब देखो ये तो एक तरीके का हो गया, मैंने आपको बताया कि किस तरीके से टेबल क्रिएट करते हैं। दूसरा तरीका देखो, यहाँ पे कुछ मशीन्स के नाम लिखे हुए हैं, होप सो आपको विजिबल होगा, मशीन 105, 107, 13। तो वो इन्फॉर्मेशन अगर आपको दी रहती है तो आपको टेबल ऐसे बनाना है, कितने सेटअप किए गए हैं, सेटअप आवर्स कितने लगे हैं, रन कितना घंटा चला है, डाउन आवर्स कितने हैं, टोटल आवर्स कितने हैं, and one more important thing, net product कितना है। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिए हैं। आप यहाँ से जब भी कोई क्वेश्चन पूछे अगर दिया हुआ है तो आप इसे सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। ये ऑब्जर्व करने वाला टेबल आपके सामने मेंशन था। अब देखिए बच्चों, की स्किल क्या क्या इन्वॉल्व है। Read the figures given closely, do not over approximate just to simplify your task, ठीक है। ज़्यादा अप्रोक्सीमेट मत करना, सिंप्लीफाई करते जाना, क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करते चले जाना। मतलब do not assume any information this is that is not given in the question, ठीक है। खुद से कुछ भी प्रेडिक्शन करने की ज़रूरत नहीं है बच्चों। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि data interpretation में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अरिथमेटिक का पार्ट है, कैलकुलेशन स्पीड है। तो मैं यहाँ से आपको पहले अरिथमेटिक मैंने पढ़ा दिया है, कैलकुलेशन स्पीड पे भी मैंने आपको काम करने बोला था। यहाँ से हम लोग अभी बेसिक्स ही क्लियर करेंगे। तो आपको फोकस करना है और प्रैक्टिस करना है, बस यही आपको ज़रूरत है, इसके अलावा ज़्यादा कुछ है नहीं, राइट। तो ध्यान से देखना, फर्स्ट प्रॉब्लम, क्या प्रॉब्लम विजिबल है आपको? जल्दी से बताओ, क्या सभी को प्रॉब्लम विजिबल है? तो ध्यान से देखिएगा बच्चों, study the following table and answer the questions based on it, right. ये आपको आंसर्स करने हैं और टेबल अच्छे से देखिए कि टेबल एग्जैक्टली के किस तरीके से बनाया हुआ है। फर्स्ट ऑफ ऑल कंपनी का एक्सपेंडिचर दिया हुआ है बच्चों लाख रुपीज में, है ना, per annum over the given years, ठीक है। आप देख सकते हो कि सैलरी मेंशन है, ईयर मेंशन है कि 1998 में सैलरी कितनी दी गई है, फ्यूल एंड ट्रांसपोर्ट का खर्चा क्या है 98, बोनस कितना है 3, इंटरेस्ट ऑन लोन कितना है 23.4, ये सारे लाख रुपीस में यहाँ पे मेंशन है। टैक्सेस कितना है 83। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन 98 के, 99 के, 2000 के, 2001 के, 2002 के, ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको विजिबल होंगे बच्चों। Total salary, fuel and transport का expenditure, bonus, interest on loan and taxes. Okay, got it. तो नेक्स्ट वन, अब देखो क्वेश्चंस क्या क्या है बच्चों, ध्यान देखिएगा। What is the average amount of interest per year which the company had to pay during this period, right. अब आपको मुझे बताओ कि दिस पीरियड तो कोई पर्टिकुलर ईयर तो दिया नहीं है, तो आपको जो इन्फॉर्मेशन निकालनी है वो सारे पीरियड की निकालनी है, ठीक है।
अब एवरेज निकालना है बच्चों, तो मुझे बताओ कि मैंने क्या आपको एवरेज निकालना बताया है? ऑब्वियसली मैंने आपको निकालना बताया है। ध्यान से देखना, what is the average amount हम लोगों को निकालना है, what is the average amount of interest per year. Interest कहाँ पे है बच्चों? क्या ये है 23.4, 32.5, 41.6, 36.4 एंड 49.4। तो दीज आर द इंटरेस्ट और हमें इसका एवरेज निकालना है। मैंने आपको एवरेज निकालने बताया है कि टोटल करके नंबर ऑफ ईयर डिवाइड कर देना। सो 1 2 3 4 5, पहले तो टोटल करते हैं, उसके बाद 5 से इसे डिवाइड करेंगे। सो टोटल करते हैं बच्चों। Average amount of interest paid by the company during the given period is 23.4 plus 32.5 plus 41.6 plus 36.4 plus 49.4 divided by 5. तो अगर आप टोटल करते हो तो आंसर आ जाता है, मतलब 183.3 आता है बच्चों ऐड करने के बाद, और उसके बाद हमें उसे 5 से डिवाइड करना होता है। तो जब आप परसेंट मतलब जब आप उसके एवरेज कैलकुलेट करते हो तो आंसर हो जाता है 36.66। इट मीन्स कि किसी में है बच्चों, yes it is in option number D. So D is the correct answer. समझ में आ रहा है बच्चों किस तरीके से हम लोग एक एक टेबल करके सॉल्व करेंगे? गॉट इट? सभी को क्लियर है? ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने ये है, total amount of bonus paid by the company. Okay, bonus पूछा जा रहा है, आप देख सकते हो 3, 2.52, ये ये सारे बोनस पूछा है। During the given period approximately what percent of the total number amount of salary paid during the period. अब देखो इसमें कंपैरिजन पूछा है, किससे आपको कंपैरिजन करना है? टोटल सैलरी से बोनस को, कितना परसेंट है बोनस सैलरी के। तो बोनस कितना है बच्चों, देखो ध्यान से, three three plus two point five two plus three point eight four plus three point six eight plus three point nine six. अब ये किससे कंपैरिजन करना है? सैलरी से। तो two eighty eight plus three forty two plus three twenty four plus three thirty six plus four hundred twenty और हमें मल्टीप्लाई कर देना है बच्चों 100 से। तो जब ऊपर ऐड करोगे तो 17 आएगा, नीचे आएगा 1710। Got it, 17 divided by 1710। तो क्या आंसर आपको यहाँ से अप्रॉक्स 1% के बराबर दिख रहा है? अप्रॉक्स 1% के बराबर है। एग्जैक्टली मैं बोलूँगी कि 0.9% है, लेकिन अप्रॉक्सीमेटली क्वेश्चंस पूछा है और ऑप्शन 0.9 जैसा कुछ है भी नहीं। तो the answer is C. Got it? Clear है सभी को? ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा। So total expenditure on, on all these item in 1998 was approximately what percent of total expenditure in 2000। ठीक है बच्चों, आपको बताना है कि टोटल एक्सपेंडिचर जो सारे आइटम्स पे है ना, कितने आ, ये तो पूरी मिला के मतलब इन द सेंस की सैलरी टोटल एक्सपेंडिचर पूछा 1998 में, ठीक है, 288 प्लस 98 प्लस 3 प्लस 23.4 प्लस 83 ये कितना परसेंट है बच्चों टोटल एक्सपेंडिचर इन 2002। फिर इसको ऐड करो 420 प्लस 142, तो ऐड करो बच्चों, it's 288 plus 98 plus 3 plus 23.4 plus 83 divided by 420 plus 142 plus 3.96 plus 49.4 plus 98 into 100। तो ऐड करने से दोनों को 495.4 डिवाइडेड बाई 714, ठीक है। तो आप देख सकते हो बच्चों कि आप चलो कुछ मत याद रखो, ऊपर में 500 लिखो, अप्रॉक्सीमेटली क्वेश्चन पूछा है, 500 लिखो, 500 को 700 से डिवाइड कर दो, ठीक है। क्या करो, 500 को 700 से डिवाइड करो या 7 से डिवाइड करो तो अप्रॉक्स 70% के बराबर आएगा, वैल्यू उससे कम ही होगी हमेशा। तो the answer is C, it is 69.69%, right. Clear है आपको, समझ में आ रहा है ना कि जैसे कैसे सॉल्व कर रहे हैं इस तरह के क्वेश्चंस को। Okay, question number 4, total expenditure of the company over these item, uh, during the year 2000, expenditure of company. तो बच्चों 2000 में 324 है, 101 है, 3.84 है, एंड ऐड कर दो, सिंपली ऐड कर दो, आंसर क्या आएगा? सिंपली ऐड करने से 544.44 लाख आएगा। आप यहीं से चेक कर सकते हो बच्चों, 84.6 कितना हो जाएगा, वो 44 आ जाएगा, राइट। तो लास्ट में 44 किसमें है, सिर्फ लास्ट यूनिट डिजिट आपको मैंने पढ़ा रखा है, यूनिट डिजिट का यूज़ कब करोगे, राइट। जब आपके यूनिट डिजिट अलग-अलग है तो इतना ऐड करने की ज़रूरत ही नहीं थी, आंसर सिंपली 544.44 लाख हो जाता। Got it? So next question, okay, so next question क्या है, अब देखो रेशियो पे बेस्ड क्वेश्चन आया है बच्चों। इन्होंने पूछा है कि आपको टैक्सेस पे टोटल एक्सपेंडिचर बताना है और ratio total expenditure on fuel and transport. तो पहले तो आप टैक्सेस ऐड कर दो नीचे, व-, उसके बाद आपको फ्यूल एंड ट्रांसपोर्ट ऐड कर दो। तो, अ, देखो ऐड कर दो बच्चों, 83 प्लस 108 प्लस 74 प्लस 88 प्लस 98 और फ्यूल एंड ट्रांसपोर्ट 98 प्लस 112 प्लस 101 प्लस 133 प्लस 142। तो आप देख सकते हो 451 बाई 586। अब मुझे बताओ कि इन्होंने अप्रोक्सीमेटली रेशियो लिया है, राइट। तो क्या किया है, क्या इसे 450 बना दिया है, तभी तो ये 45 से डिविजिबल होगा ना। क्या इसे 450 बना दिया है तो ये 10 से डिवाइड कर दिया है। और इससे क्या किया है बच्चों, 45, अ, वन टाइम्स 136, तो 135 मान लिया गया है इसे, ठीक है। तो 3 टाइम्स डिवाइड कर दिया गया, राइट। सो ऊपर में 450, नीचे में 585, तो रेशियो आ जाएगा टेन इज टू थर्टीन का। तो the answer is B. Got it?
ओके, क्लियर है। तो हमने एक डीआई पे बेस पाँच क्वेश्चंस बना लिए हैं। अब थोड़ा दूसरे तरीके के डीआई पे आते हैं, मतलब tabular form में ही। आ, इस पे ये जो क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं, शायद क्वेश्चंस, बहुत सारे क्वेश्चंस आपको सिर्फ देख के सॉल्व हो जाते हैं। अभी तक हमने क्या करा है, सभी सिंपली एडिशन करा है, रेशियो निकाला है, परसेंटेज निकाला है, यही तो करा है ना बच्चों, है ना। ओके, तो ध्यान से देखना बच्चों, आ, इसको कैसे करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन करके देखते हैं, ठीक है। देखो, study the following table and answer the questions based on it. क्या ईयर दिया हुआ है, एक्सप्लोरेशन डिपार्टमेंट दिया हुआ है, मतलब number of workers working at various department in Bharat Petroleum. तो 2003 में एक्सप्लोरेशन डिपार्टमेंट वन में 150 लोग काम करते थे, हेल्थ डिपार्टमेंट में 25, मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में 50, सेफ्टी एंड एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट में 45 एंड फाइनेंस डिपार्टमेंट में 75। तो टोटल आप ऐड करके लिख सकते हो, 2004 का भी लिख सकते हो, 2005 का भी, 6 का भी, 7 का भी, 8 का भी। Got it. अब टोटल एक्सप्लोरेशन डिपार्टमेंट में पिछले सिक्स इयर्स से कितने लोग काम कर रहे हैं आप वो भी मेंशन कर सकते हो, हेल्थ डिपार्टमेंट में भी, मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में भी, सेफ्टी एंड एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट में भी और फाइनेंस डिपार्टमेंट में भी। Got it. ओके, सो ध्यान से देखो, मैंने यहाँ पे ऐड करके लिखा है 345, 442, 708, 750, 821, 321, टोटल इज 3887। फिर मैंने इधर ऐड करा है exploration department, health department, maintenance department, safety and environment department, finance department 437, 564, 228, 358 and 2300। Hope so आपको विजिबल होगा। सिंपली मैंने ऐड करा है हर तरीके से टोटल का। क्लियर है सभी को बच्चों? जल्दी से बताओ। ओके, ध्यान से देख लो, देखो ऐड कर लो आप, बहुत इजीली ऐड हो जाता है। देखो कभी कभार ना बिना पेन पेपर का भी कर सकते हो। 150 प्लस 50, 200, 225, 225, 230, 270 और 345 हो गया। 225 प्लस 40, 265 प्लस 45, 310, 372, 442, 450, 65, that is 515, 545, 545, 545 plus 635 plus 70, 708, right, exactly. तो अब देखो 470 मतलब 470 प्लस 32 मतलब 502, 505, 575, 580, 680, 750, got it? 500 plus 80, 580 plus 35, 615, exactly 615, 690 approx, 91, 791, 821, exactly. 505, 75, uh, 585, 585 plus 75, 600, 50, 660, 660 plus 790, 790 plus 30, 820, uh, 700, 821. तो इस तरीके से आप ऐड कर सकते हो बिना पेन पेपर के। Got it? Okay, first question ध्यान से देखना बच्चों। Which year had the total number of worker equal to the total number of worker factory had in the year 2007? कौन से साल जो टोटल नंबर ऑफ वर्कर है वो बराबर है total number of worker factory had in the year 2007? तो बच्चों 2007 में 821 था, देखो ध्यान से मैंने आपको ऐड करवाया था, 821 था। तो 2007 के कंपैरिजन में 2008 में भी तो 821 ही है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, 2007 के कंपैरिजन में 2008। तो सिर्फ हम लोगों को टोटल करने के बाद इसके क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। A is the correct answer. Got it? Clear है सभी को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो which department had the total employee equal to 228? अच्छा, मतलब कौन से डिपार्टमेंट में एम्प्लॉय 228 है ड्यूरिंग 2003 टू 2008? ओके, तो आपको 228 बताना है कौन से डिपार्टमेंट में एम्प्लॉय 228 है। तो बच्चों 2003 से ध्यान से देखना, 2003 से 2008 तक हमने ऐड करा है किस डिपार्टमेंट में 288 लोग हैं मात्र, तो मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में हमने इसीलिए पहले ऐड कर लिया था। So answer is C, right? Clear है सभी को? क्या आंसर सी क्लियर है? ओके, तो ध्यान से देखना नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो कुछ चीज़ें कितनी आसान हो जाती है अगर आप कुछ काम पहले से करके रख लेते हो तो। तो which year had the number of worker working in finance department more than 20% of the total worker? Okay, तो बच्चों टोटल वर्कर कितने हैं? टोटल वर्कर 3887 है और लिखा है कि फाइनेंस डिपार्टमेंट में, no no no, it means एक second, which year had the number of worker working in finance department more than 20% of the total worker. तो बच्चों टोटल वर्कर कितने हैं? एनीवन जल्दी से बताओ, टोटल वर्कर कितने हैं? 437 है। तो मुझे बताओ कि 20% से ज़्यादा, राइट? 20% से ज़्यादा मतलब कि Thirty eight, thirty eight, three eighty, twenty, more than twenty percent of the total worker. तो बच्चों यहाँ पे मुझे बताओ कि टोटल वर्कर टू थाउजेंड नहीं, मतलब तो total worker two thousand three, okay अब समझ में आया मुझे कि देखो फोर यहाँ पे बोल रहा है कि सपोज दैट टू थाउजेंड थ्री में टोटल वर्क थ्री फोर्टी फाइव है, तो कौन से फाइनेंस डिपार्टमेंट में कौन से ईयर में टोटल के ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा है, है ना। तो मुझे बताओ फोर हंड्रेड फोर्टी टू के ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा है सेवेंटी परसेंट? नो। सेवन हंड्रेड एट तो मात्र टेन परसेंट जैसा है, ये भी टेन परसेंट जैसा है, ये भी टेन परसेंट जैसा है, ये भी टेन परसेंट अप्रॉक्स कम ही है। लेकिन थ्री फोर्टी फाइव आप टू थाउजेंड ईयर तो टू थाउजेंड थ्री में देखोगे ईयर में थ्री फोर्टी फाइव का डबल क्या हो सकता है, सेवेंटी फाइव अप्रॉक्स। तो मोर देन ट्वेंटी परसेंट, तो seventy five is the correct answer, right. और सिक्सटी नाइन होगा ना ट्वेंटी परसेंट, आप थ्री फोर्टी फाइव का जब आप ट्वेंटी परसेंट निकालोगे तो सिक्सटी नाइन आएगा, ठीक है। तो सिक्सटी नाइन परसेंट से तो ज़्यादा है, सिक्सटी नाइन से तो ज़्यादा है ना सेवेंटी फाइव, तो two thousand three is the correct answer बच्चों, ओके। कभी कभार कोई कोई क्वेश्चंस फंसा देते हैं आपको, तो थोड़ा समझना चाहिए। अब ध्यान से देखो, what was the ratio of workers working in health department in two thousand four? Ratio of workers in health department two thousand four. तो मुझे बताओ कि कितने बच्चों हेल्थ डिपार्टमेंट में, फोर्टी एंड फोर्टी, और टू थाउजेंड सेवन में सेफ्टी एंड एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट में टू थाउजेंड सेवन वन थर्टी टू। तो आप रेशियो निकालो बच्चों, इट्स फोर्टी कितना था टू थाउजेंड फोर में, forty divided by one thirty two, four से डिवाइड करोगे it's ten times, it's two thirty three times. A is the correct answer. Yes, तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ध्यान से देखो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, What was the average number working, uh, worker working in exploration department during the year two thousand three to two thousand eight? अब आप मुझे बताओ 2003 टू 8 में average number of worker working in exploration department, तो टोटल कितने वर्कर्स है 2300, राइट। एक्सप्लोरेशन डिपार्टमेंट में पिछले छः साल से कितने वर्कर काम कर रहे हैं, तेईस सौ, मतलब 2300। उसका एवरेज निकालना है तो छः से डिवाइड कर देना है, ठीक है। जब आपने सिक्स से डिवाइड करा तो क्या होगा, it's three times eighteen, right. Three times जाएगा एटीन और एटीन उसके बाद फिफ्टी जाएगा तो फोर्टी एट एंड ट्वेंटी एटीन। ये अप्रॉक्स आंसर है बच्चों, ये एग्जैक्ट आंसर नहीं है क्योंकि obviously six is not divisible by twenty three hundred, मतलब twenty three is not, sorry twenty three is not divisible by six completely. So the answer is approx, uh, is in approximation, it means 383, right? So B is the correct answer.
तो ये दूसरी डीआई है बच्चों, ये क्या है? ये दूसरी डीआई है। एक बार आप इंफॉर्मेशन देखें कि क्या बोल रहा है इंफॉर्मेशन, गॉट इट। देखो आज हम लोग tabular form पे तीन से चार डीआई डिस्कस करेंगे, उसके बाद फिर नेक्स्ट सेक्शन में मैं आपको दूसरे फॉर्म का डीआई डिस्कस करवाऊंगी, whether it is pie chart और अ लाइन ग्राफ और अ बार ग्राफ, गॉट इट। तो अब देखो क्या बोल रहा है। School has four section, that is A B C D of class nine student, right? Ninth class में चार सेक्शन है, ए बी सी डी। अब उसमें से कुछ स्टूडेंट दो एग्जाम में फेल हुए हैं, student fail in both exams, half yearly और एनुअल एग्जामिनेशन। स्टूडेंट, कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जो हाफ ईयरली में फेल हुए होंगे लेकिन एनुअल एग्जाम में पास हुए होंगे। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो हाफ ईयरली में पास हुए होंगे, एनुअल एग्जाम में फेल किए होंगे। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जो दोनों में ही पास कर गए। तो सेक्शन ए में वैसे स्टूडेंट ट्वेंटी एट है जो दोनों एग्जाम में पास हुए, सॉरी फेल हुए। तो फेल वाले twenty eight, twenty three, seventeen, twenty seven. एक एग्जाम में मतलब हाफ ईयरली में फेल और एनुअली में पास fourteen, twelve, eight and thirteen, और हाफ ईयरली में पास और एनुअल एग्जाम में fail six, seventeen, nine and nine, fifteen. और स्टूडेंट जो कि दोनों एग्जाम में पास हुआ है sixty four, fifty five, forty six, seventy six. Clear है बच्चों? इन्फॉर्मेशन तो क्लियर है ना कि क्या बोल रहा है, है ना? तो so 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 first question is this one. Question ध्यान से पढ़े क्योंकि ये थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, आपको देखना है। If the number of the student passing an examination be considered a criteria for comparison of difficulty level of two examination, which of the following statement is true in this context? Okay, तो half yearly examination were more difficult. क्यों हाफ ईयरली एग्जामिनेशन में ज़्यादा बच्चे फेल हुए हैं क्या बच्चों? तो देखो आप हाफ ईयरली में जो फेल हुए वो फोर्टीन है, सिक्सटी फोर के कंपैरिजन में ट्वेल्व है, एट है एंड थर्टीन है। तो कहीं ना कहीं देखते हैं, ठीक है। तो annual examination were more difficult. Okay, both the examination are almost the same difficulty level. The two examination cannot be compared for difficulty level. So the correct answer is, the correct answer is, ध्यान से देखना, it can be inferred that the both the examination had almost the same difficulty level. क्यों? देखो मुझे एक बात बताओ, number of student who passed half yearly exam, कितने बच्चे हैं जिन्होंने हाफ ईयरली पास करा है? Six, seventeen, nine plus fifteen.
और जो टोटल पास किए हैं वो उसमें भी तो हाफ ईयरली पास किए होंगे sixty four, fifty five, forty six, seventy five add करके आया टू हंड्रेड एटी एट, ठीक है। कितना है बच्चों? Two hundred eighty eight. अब आप मुझे बताओ कि fourteen plus six, fourteen plus twelve plus eight plus thirteen, right, और यहाँ पे sixty four plus fifty five plus forty six plus twenty six, तो आंसर इज टू एटी एट। तो दोनों की एग्जामिनेशन की लेवल बहुत सेम सिमिलर है। लेकिन आ, मुझे एक बात बताना, क्या student pass in both exam calculate करने की ज़रूरत थी? अगर ऐसे करके देखते तो देखते हैं। So twenty eight plus eight that is thirty six plus thirteen that is forty nine, right. और नीचे में देखो six plus seventeen twenty three, twenty three plus nine thirty two and forty seven, तो अप्रॉक्स बराबर ही है, है ना, अप्रॉक्स बराबर ही है बच्चों, राइट। तो यहाँ से भी एनालाइज कर सकते हैं, student pass in both exam निकालने की ज़रूरत नहीं थी, समय बर्बादी था, इसीलिए मैंने स्पेशली मेंशन करा है आपको बताने के लिए कि आप कहाँ से कंपैरिजन भी कर सकते थे। क्लियर है? ओके, तो ध्यान से देखना। Next question, how many student are there in class nine in the school? तो क्लास नाइन में टोटल कितने बच्चे थे, क्योंकि तभी तो आपको पता चलेगा ना जो दोनों एग्जाम में पास हुए हैं। ओके, तो टोटल करें, क्या टोटल करें बच्चों? ध्यान से देखना कैसे टोटल करेंगे। Twenty eight plus twenty three plus seventeen plus twenty seven, fourteen twelve plus eight plus thirteen plus six plus seventeen plus nine plus fifteen plus sixty four plus fifty five plus forty six plus seventy six, answer is four hundred thirty. ठीक है, अब वो तो बाद में पता चलता है कि क्लास टेंथ में कितने बच्चे गए कितने बच्चे नहीं गए। ठीक है बच्चों, ओके, ये बहुत आसान क्वेश्चन था, तो ये इस तरह के क्वेश्चन आप थोड़ा ध्यान दें। तो which section has the maximum pass percentage in at least one of the two examination, मतलब कौन सा सेक्शन में मैक्सिमम पास परसेंटेज था in at least one of the two examination, maximum pass हुए हैं। ठीक है, तो मुझे बताओ मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा पास हुए हैं तो क्या होगा? आ, क्या मैं बोल सकती हूँ thirteen plus fifteen student fail in <coughs> क्या ऐड करें? देखो pass percentage in at least one of the two examination for different sections. तो मुझे बताओ एटलीस्ट वन एग्जामिनेशन मतलब कि पास कितने हैं बच्चों, ध्यान से देखना, fourteen plus six plus sixty four, right.
और उसके बाद टोटल टोटल निकालेंगे हम लोग तो किसके सबसे ज़्यादा आएँगे आप देख सकते हो। तो आप ना यहाँ से गेस कर सकते हो कि सेक्शन डी में जो पास वाले नंबर मतलब पास स्टूडेंट का जो नंबर है वो ज़्यादा है। देखो 28 प्लस 76 कितने पास हो गए बच्चों? 28 प्लस 76 कितना हो गया? Anyone? Ninety eight plus one hundred four, right. एक सौ चार बच्चे पास है बच्चों अप्रॉक्स। तो परसेंटेज कहीं ना कहीं इसकी ज़्यादा होगी, है ना। तो ये खुद से गेस किया जा सकता है, इसको बनाने की भी ज़रूरत नहीं थी आपको, ठीक है। Okay, so next question, which section has the maximum success rate? अब कौन से सेक्शन का मैक्सिमम सक्सेस रेट है बच्चों, कौन से सेक्शन का आप मुझे बताओ। सबसे कम फेल किसमें किया है? एनीवन? सेक्शन ए में ना, देखो फेल मात्र ट्वेंटी एट है, ठीक है। फेल कितना है, मतलब सबसे ज़्यादा आप देख सकते हो टोटल स्टूडेंट में सिक्सटी फोर स्टूडेंट। देखो अब यहाँ पे टोटल कितना हो जाएगा, टोटल अगर आप ऐड करोगे twenty seven plus forty, forty fifty five, fifty five plus seventy six मतलब fifty five plus five sixty, sixty मतलब वन थर्टी। वन थर्टी में जो सक्सेस रेट मिली है वो सेवेंटी सिक्स को मिला है, अप्रॉक्स आधा मतलब सिक्सटी परसेंट जैसा। यहाँ पे जब आप ऐड करोगे ट्वेंटी एट प्लस फोर्टीन मतलब twenty forty eight plus sixty eight, तो अप्रॉक्स, तो answer A is the correct answer. आप एक बार ही कैलकुलेट कर लेना success rate in annual examination in any section, right, आपको वही निकालना है। Okay, so next question, which section has the minimum. अच्छा, अगर आपको इसका सॉल्यूशन चाहिए होगा तो बताना, मैं दूसरे क्लास में भी आपको डिटेल करके अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो मैं बता दूँगी। तो which section has the minimum failure rate in half yearly examination? तो मुझे बताओ हाफ ईयरली एग्जामिनेशन में सबसे ज़्यादा कहाँ पे फेल हुए हैं? फेल, ठीक है, हाफ ईयरली एग्जामिनेशन में, हाफ ईयरली एग्जामिनेशन में student who failed in half yearly examination fourteen है यहाँ पे, यहाँ ट्वेल्व, यहाँ पे एट और यहाँ पे थर्टीन। ओके, तो मुझे बताओ कि कहीं ना कहीं डी सेक्शन में सबसे ज़्यादा फेलुअर वाला रेट है थर्टीन अप्रॉक्स ना। Student fail in half yearly but pass in annual exam. तो मुझे बताओ, आप देखो total forty student approx fail हैं, है ना, फोर्टी स्टूडेंट, और यहाँ पे फोर्टी टू स्टूडेंट, राइट।
ओके मिनिमम फेलुअर रेट पूछा है minimum failure rate. Okay half yearly में कौन देखो मुझे एक बात बताओ थर्टीन फेल किए हैं कितने में? वन हंड्रेड थर्टी में? तो अप्रॉक्स टेन परसेंट के बराबर है। ये वन ट्वेंटी में फोर्टीन बच्चा फेल किया है तो मुझे बताओ कि अप्रॉक्स ट्वेल्व परसेंट के बराबर है। और यहाँ पे तो बच्चों आप देख सकते हो कि this is the forty five plus fifty five मतलब हंड्रेड हंड्रेड सेवनटीन में बारह बच्चा मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो कि फेल किया है राइट सो आपको यहाँ से समझ में आना चाहिए बारह क्या प्लस तेईस, ठीक है? सो आप निकालोगे तो आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन डी। तो कुछ डेटा, कुछ इन्फॉर्मेशन आपको कैलकुलेट करने की ज़रूरत होती है, आप ऐसे भी कर सकते हो। और ये बच्चों फोर्थ डेटा है जो कि मैं आपको नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करूँगी इंफॉर्मेशन और मैं उसका भी आपको डिटेल आंसर भी करवा दूँगी, ठीक है? So thank you so much बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। ये रहा पूरा tabular form का एग्जैक्टली डेटा। इस तरीके से tabular form DI solve करते हैं और उसके बाद धीरे धीरे करके हम लोग दूसरे दूसरे सेक्शन पे भी मूव करेंगे। गॉट it? Clear है? और आपको पता होना चाहिए if you want to take subscription use the referral code of mine, it's P A live. आप इसे यूज़ कर सकते हो पी ए लाइव को, ये ये है मेरा रेफरल कोड। गॉट इट बच्चों, आप इसे यूज़ कर सकते हो। So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। ओके।